एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने official YouTube channel Farman Khan biology और केमिस्ट्री पर। जैसा कि आपको पता है, हमारा Agriculture Biology class twelfth RBSE का लेसन नंबर नाइन चल रहा था, जिसका नाम है सूत्रकृमि, घोंगा और slug, nematode, snail and slug. अगर आप आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं या आप इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। उसका फ़ायदा ये होगा कि आपको इस एक चैनल पर ही Agriculture Biology और एग्रीकल्चर केमिस्ट्री दोनों की वीडियो डेली टू डेली आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। तो चलिए बिना किसी देरी के हम शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो। इससे पिछली वाली वीडियो में हमने क्या किया था, जो गेहूं का मोलिया रोग था वो पढ़ चुके हैं हम, और सब्जियों का जो जड़ ग्रंथिल रोग है वो भी पढ़ चुके हैं। तो आज जो हमारा रोग रहेगा, ये इस चैप्टर के अंदर देखिए तीन ही रोग हैं। एक तो है गेहूं का मोलिया रोग, दूसरा है सब्जियों का जड़ ग्रंथिल रोग, और तीसरा जो है एक रोग है गेहूं का सेहू रोग, और दूसरा है गेहूं का तंदू रोग। मतलब एक तरीके से बोल सकते हैं चार रोग हैं इस पाठ के अंदर, मोलिया रोग, जड़ ग्रंथिल रोग, सेहू रोग और तुंदू रोग। ठीक है, ये चार ही हैं इस चैप्टर के अंदर और ये चारों बड़े इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इनमें से सीधा क्वेश्चन आ सकता है आपके जेट एग्जाम में भी और आपकी बोर्ड कक्षाओं के अंदर भी क्या हो सकता है, सीधा क्वेश्चन आ सकता है इनसे। तो अब शुरू करते हैं। देखिए बात करते हैं पहले सेहू रोग के बारे में पढ़ेंगे, बाद में तंदू रोग देखेंगे। तो गेहूं का सेहू रोग की सर्वप्रथम सर्वप्रथम इंग्लैंड के वैज्ञानिक निधम ने उन सत्रह सौ तिरालीस में की थी कि गेहूं की एक सेहू रोग जो है उसकी सबसे पहले खोज आपके जो वैज्ञानिक थे इंग्लैंड के निधम वैज्ञानिक थे, उन्होंने सत्रह सौ तिरालीस में करी थी। याद रखना भाई, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है, कि सेहू रोग की खोज सबसे पहले किसने की, सत्रह सौ तिरालीस में इंग्लैंड के वैज्ञानिक थे निधम, उन्होंने की। उसके बाद भारत में यह रोग सर्वप्रथम पंजाब प्रांत में उन्नीस सौ उन्नीस में देखने को मिला था। मतलब कहीं जाके डेढ़ सौ साल के आसपास या एक सौ सत्तर अस्सी साल के आसपास ये भारत में रोग पहली बार देखने को मिला था, और वो भी कहाँ देखने को मिला था, अभी पंजाब प्रांत में देखने को मिला था उन्नीस सौ उन्नीस में। ये दोनों डेट याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट, इनसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अब देखिए वासुदेवा एवं हिंगोरानी उन्हें उन्नीस सौ बावन में बताया कि इस रोग के कारण गेहूं के उत्पादन में एक से तीन परसेंट तक की हानि होती है। ठीक है, ये आपको बड़ी आसान आसान भाषा चीज़ें दे रखी हैं, आपको बता दी। अब नीचे देखिए आगे क्या दे रखा है कि यह रोग, मतलब ये जो रोग है आपका गेहूं का सेहू रोग, पीले बाली विगलन रोग कारक जीवाणु रथाई बैक्टर ट्रिटसाई के साथ पाया जाता है। अभी हम देखेंगे भाई कि पीले बाली विलग्न रोग कौन सा आता है। जो तुंदू रोग होता है, अभी हमने ऊपर पढ़ा था तुंदू रोग। तुंदू रोग को क्या बोलते हैं भाई? तुंदू रोग जो होता है ये बाली विगलन रोग होता है। क्या होता है? बाली विगलन रोग। और हम देखेंगे ये जो बाली विगलन रोग है ये क्या होता है? जीवाणु द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है? जीवाणु। और ये जीवाणु का नाम दे रखा है रथाई बैक्टर ट्रिटिसाई, ठीक है ना। तो ये देखो गेहूं का सेहू रोग और तुंदू रोग साथ साथ देखने को मिलते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। सेहू रोग जो है और तुंदू रोग जो है साथ साथ देखने को मिलते हैं। इसका कारण अभी मैं आपको पता चल जाएगा, देखिएगा, ठीक है। तो यही बात लिखी है। यह जो रोग होता है सेहू रोग, जो पीले मतलब क्या होता है, पीले बाली विलग्न रोग कारक होता है। पीला बाली विलग्न रोग कारक कौन सा होता है अभी? मुख्यतः जीवाणु होता है। क्या होता है? जो मेन रोग उत्पन्न करने का काम करता है पीला मतलब बाली विलग्न रोग जो उत्पन्न करने का काम करता है वो जीवाणु करता है। जीवाणु का नाम क्या होता है? रथाई बैक्टर ट्रिटिसाई। क्या होता है जीवाणु का नाम? रथाई बैक्टर ट्रिटिसाई, ठीक है। तो ये रोग भी है ना, क्या होता है, उस रोगजनक के साथ साथ ही मिलता है। कौन से? पीले बाली विलग्न जो रोग होता है उसका जो रोग कारक होता है मतलब रथाई बैक्टर ट्रिटिसाई, उसी के साथ ये रोग मिलता है। अभी मैंने आपको बताया था तुंदू और जो सेहू रोग होते हैं साथ साथ देखने को मिलेंगे, देखेंगे अभी। अधिक मात्रा में नुकसान पहुंचाने के साथ साथ गेगल युक्त आटा मनुष्य एवं पशुओं के लिए जहरीला होता है। देखिए इस रोग में क्या होता है, सेहू रोग के अंदर जो आपका दाने होते हैं, जो क्या होते हैं, बाली होती है, गेहूं के पौधे की बालियां जो होती हैं उसमें जो दाने होते हैं, मतलब गेहूं के अलावा क्या बन जाते हैं, काले काले रंग के कोकले बन जाते हैं या गेगल बन जाते हैं, ठीक है। तो अधिक मात्रा में नुकसान पहुंचने के साथ गेगल युक्त आटा जो है, ठीक है ना, वो मनुष्य और पशुओं के लिए जहरीला होता है। गेगल क्या होते हैं, दानों के स्थान पर काले काले रंग के से क्या बन जाते हैं भाई, संरचनाएं बन जाती हैं, ठीक है ना, उन्हें गेगल बोलते हैं इस रोग के अंदर, ठीक है। अब आगे देखना, हेंचिनसन ने 1917 में भारत के पंजाब प्रांत से क्या किया था, सर्वप्रथम बाली विलग्न रोग कारक की खोज की थी। हेंचिनसन जो वैज्ञानिक था इसने क्या की थी, जो पीला बाली विलग्न रोग कारक था उसकी क्या की थी, खोज की थी, ठीक है ना। और पीला बाली विलग्न रोग कारक क्या होता है भाई, जीवाणु होता है जिसका नाम क्या होता है, रथाई बैक्टर ट्रिटिसाई, ठीक है। अब आगे देखें, हालांकि इसके अंदर अभी हम पढ़ेंगे जो पीला बाली विलग्न जो रोग होता है दो रोग जनकों के कारण होता है। एक तो जीवाणु जिसका नाम मैंने आपको बता दिया रथाई बैक्टर ट्रिटिसाई, और एक होता है सूत्रकृमि, ठीक है, एंग्यूना ट्रिटिसाई। जो सूत्रकृमि होता है वो रोग फैलाने का काम, मतलब वो रोग उत्पन्न करने का काम नहीं करेगा, वो रोग फैलाने का काम करेगा। अभी हम देखेंगे जो वह जो सूत्रकृमि होता है एग्यूना ट्रिटिसाई, वो क्या करता है, एक वाहक की तरह काम करता है। अभी आपको सारी चीज़ें आसानी से बड़ी समझ में आ जाएंगी। पहले सेहू रोग के लक्षण देखते हैं। अभी देखो सेहू रोग के लक्षण क्या होते हैं।
देखिएगा कि इस रोग के लक्षण तने, पत्तियाँ, पुष्पीय भागों पर दिखाई देते हैं। वायवीय भाग होते हैं भी, उन पर क्या होते हैं, इस जो रोग के लक्षण दिखाई देते हैं। तने पर दिखाई देंगे, जैसे पत्तियों पर दिखाई देंगे, इसके अलावा पुष्पी भागों पर दिखाई देते हैं। संक्रमित पौधा बौना रह जाता है। संक्रमित पौधा जो होता है वो बौना रह जाएगा, लंबाई में बढ़ नहीं पाएगा तथा पौधे की पत्तियाँ मुड़ जाती हैं और झुर्रीदार हो जाती हैं। पौधे की पत्तियाँ क्या होंगी, मुड़ जाएंगी और झुर्रीदार हो जाती है। ठीक है, ये इसके लक्षण हैं। अब देखिए, संक्रमित बालियाँ जो होती हैं वो फैली हुई छोटी चौड़ी हैं। याद रखें जो नॉर्मल बाली रहेगी, देखिएगा मैं आपको बता देता हूँ, जो नॉर्मल बाली होती है वो होती है बड़ी, ठीक है, और पतली होगी, ठीक है। पर जो संक्रमित बाली होगी वो क्या होगी, एक तो छोटी होती है और चौड़ी होती है। इस तरीके से संक्रमित बाली होगी वो चौड़ी होती है ज़्यादा और क्या होती है लंबाई में छोटी। और जो स्वस्थ बाली होगी वो होती है लंबी और कम चौड़ी होती है, ठीक है। ये देखिए, संक्रमित बालियाँ फैली हुई होती हैं, मतलब छोटी होती हैं और चौड़ी होती हैं, ठीक है। ये नीचे संक्रमित बाली का एक डायग्राम दिखा रखा है आपको, ठीक है। अब आगे देखना, आगे दे रखा है तथा लंबे समय तक हरी रहती हैं, ठीक है। जो संक्रमित बालियाँ जो होती हैं वो छोटी होंगी और क्या होती हैं, चौड़ी होती हैं, ठीक है, और ज़्यादा समय तक हरी बनी रहेंगी, ठीक है। इनमें दानों के स्थान पर क्या बनते हैं, गेगले। गेगले मैंने आपको बता दिया, भूरे रंग के से गोल गोल संरचना ऐसी होती हैं, गेगल बोलते हैं, ठीक है। अब देखिए प्राय, अब देखिए जो रोगी पौधा होता है जिस पर ये रोग, मतलब जो इस रोग से संक्रमित हो जाता है, उसमें क्या होता है भाई, जो बालियाँ बनती हैं वो देखना, रोगी पौधे में स्वस्थ पौधे से 30 से 40, मतलब एक महीने से पहले निकल जाती हैं भाई। जो संक्रमित पौधा होता है उसके अंदर एक महीने पहले बालियाँ निकल जाती है स्वस्थ पौधों की तुलना में। स्वस्थ महीने होंगे उसमें, जैसे मान लीजिए एक महीने बाद निकलेंगी, ठीक है। और जो रोगी पौधा होता है उसमें एक महीने पहले निकल जाती है। और जो बालियाँ बनती हैं वो होती कैसी हैं अभी, लंबे समय तक हरी रहेंगी, ठीक है, और चौड़ी होती हैं और छोटी होती हैं तथा पीटिकाएँ बनना प्रारंभ हो जाती हैं, ठीक है, पीटिकाएँ बनना प्रारंभ हो जाती हैं। अब देखिए पीटिकाएँ जो होंगी, पीटिकाएँ क्या होती हैं, गोल गोल संरचना ऐसी होती है जिसमें क्या करते हैं, सूत्रकृमि अपने अंडे देते हैं। प्रारंभ में जो पीटिकाएँ होती हैं वो क्या होती हैं देखना, प्रारंभ में जो पीटिकाएँ होती हैं वो मुलायम चमकीले गहरे रंग की होती हैं, जो बाद में गहरे भूरे से काले रंग में बदल जाती हैं, ठीक है ना। जो पीटिकाएँ होती है कुंडों के आधार तुषों पर बन जाती है। बालियों के जो तुष होते हैं उनके आधारों पर भी क्या होती हैं, याद रखना, जो क्या होते हैं, पीटिकाएँ जो होती हैं, आपके जो बालियाँ होंगी उनके ऊपर जो तुष होते हैं उनके तुषों के आधार भाग पर भी बन जाती हैं। अब आगे देखते हैं क्या क्या रखा है कि याद रखिएगा, संक्रमित पौधे का तना मृदा के समीप आधार भाग से फूला रहता है। जो संक्रमित पौधा होता है उसका तना जो होगा, मान लीजिए संक्रमित कोई पौधा है, ये भूमि है, यहाँ से जो इसका तना होगा, ये स्वस्थ पौधा मान लीजिए, स्वस्थ, ये मैं एक सेकंड दोबारा बनाता हूँ, ये मान लीजिए भूमि है, ठीक है, ये स्वस्थ पौधा है, स्वस्थ पौधे का तना इस प्रकार से है, संक्रमित पौधे का तना नीचे से थोड़ा सा फूला रहता है इस प्रकार से, आप देखिएगा, ठीक है, ये संक्रमित पौधे का तना है और ये स्वस्थ पौधे का। अब आगे देखना, और यह रोग केवल सूत्रकृमि के द्वारा होता है। याद रखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, जो सेहू रोग है, क्या होता है, सेहू रोग होता है। सेहू रोग का, सेहू रोग का रोगजनक अगर आपसे कोई पूछ ले, सेहू रोग का रोगजनक क्या होता है, रोगजनक, तो आप क्या लिखोगे भाई, सेहू रोग का रोगजनक होता है एंग्यूना ट्रिटिसाई। क्या होता है, Anguina tritici, Anguina tritici, Anguina tritici जो होता है, ट्रिटिसाई जो होता है, ये गेहूं के सेहू रोग का रोगजनक होता है एंग्यूना ट्रिटिसाई, ठीक है ना। और ये सूत्रकृमि है, तो कहने का मतलब सेहू रोग जो होगा केवल और केवल सूत्रकृमि के द्वारा होगा, और सूत्रकृमि का नाम होता है एंग्यूना ट्रिटिसाई, ठीक है, सेहू रोग। अगर हम वहीं पर बात करें, देखिएगा एक सेकंड, अगर हम वहीं पे बात करें तंदू रोग की, वहीं पे हम अगर बात करें तंदू रोग की, सेहू रोग के रोग, रो, लक्षण मैंने आपको बता दिए, सेहू रोग क्या है, ठीक है, और इसकी खोज के बारे में भी हमने बात कर ली, और इसका रोगजनक भी मैंने आपको बता लिया। अभी हम इसका जीवन चक्र पढ़ेंगे, मगर उससे पहले हम क्या देखते हैं, तुंदू रोग जो है, तुंदू रोग के लक, क्या लक्षण होते हैं, या इस रोग का दूसरा नाम क्या है अभी, पीली बाली विलग्न रोग। क्या बोलते हैं, पीली बाली विगलन रोग, पीला बाली विगलन रोग। याद रखिए ये जो रोग है इसका मुख्य रोगजनक जो होता है, मुख्य रोगजनक होता है जीवाणु। क्या होता है मुख्य रोगजनक जीवाणु, जिसका नाम होता है रेथाईबैक्टर ट्रिटिसाई। पर इस क्या करते हैं जीवाणु का, ये जीवाणु का क्या करता है संवहन जो है वो एक सूत्रकृमि करता है। याद रखिए इस जीवाणु का संवहन मतलब इस जीवाणु को एक जगह से दूसरी जगह पे ले आने का काम कौन करता है, सूत्रकृमि करता है, और वो सूत्रकृमि आपका एंग्यूना ट्रिटिसाई होता है। इसलिए आपके ऊपर लाइन दे रखी थी कि जो यह रोग होता है वो क्या होता है, पीले बाली विलग्न रोग कारक के साथ देखने को मिलता है, ठीक है। तो हम देखते हैं आगे, उम्मीद है आपको बात समझ में आ गई होगी, ठीक है। अभी हम रोग के लक्षण देखते हैं, फिर नीचे इसके रोगजनक के बारे में पढ़ेंगे कि गेहूं का तिंदु या पीली बाली विलग्न रोग का सर्वप्रथम लक्षण तरुण पौधे की निचली पौधे की निचली पत्तियां ऐंठी हुई दिखाई देती हैं, ठीक है ना। जो आपका क्या होगा, तुंदू रोग के लक्षण होंगे, देखना।
तुंदू रोग के लक्षण सबसे पहले क्या दिखाई देते हैं, या जो पीली बाली विलग्न विगलन रोग होता है, इसके सबसे पहले लक्षण जो होता है ना, तरुण पादप मतलब छोटे पादप, जो नया पादप होता है उसको बोलते हैं तरुण पादप। उसकी पौधे की जो पत्तियाँ होती हैं ना, उसकी निचली सतह पर दिखाई देते हैं। कैसे? पत्तियाँ नीचे से ऐंठी हुई होती हैं, ठीक है ना, तथा एक चमकीले पीले रंग का चिपचिपा अवपंक रूपी स्राव बालियों एवं पत्तियों पर पाया जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। और क्या होगा, पत्तियां ऐंठी होगी, इसके अलावा जो बालियां होती हैं पौधे की और जो पत्तियां होती हैं उन पर एक चिपचिपे रंग का क्या मिलता है, पदार्थ मिलता है, ठीक है ना। एक क्या मिलता है, चिपचिपे रंग का रिसाव रूपी क्या मिलता है, पदार्थ मिलता है। अब इस चिपचिपे पदार्थ के कारण क्या होता है देखना, जो तना होता है और पर्णाच्छाद होता है, जिसने क्या कर रखा होता है, तने को कवर कर रखा होता है, ठीक है, जिस, जिसके कारण पर्णाच्छाद एवं तना चिपक कर गुथ जाते हैं, ठीक है ना, आपस में गुथ जाएंगे, जिससे तना विकृत हो जाता है। विकृत ऐसे टेढ़ा सा लगता है, ठीक है ना, जिससे पौधे की वृद्धि रुक जाती है और तना विकृत हो जाता है। देखिए नीचे आपके चित्र दे रखा है, ये देखिए, ये देखिए बालियां और ये आपस में चिपक गए और इस तरीके से विकृत हो गई हैं सारी की सारी चीज़ें, ठीक ना। अब आगे देखना क्या लिखा हुआ है कि नम मौसम पर देखना, आगे देखिए नम मौसम में ये जो क्या होते हैं, अवपंक बहते हुए दिखाई देते हैं, परंतु सूखने पर ये कठोर, भंगुर एवं पीले या भूरे रंग के का हो जाता है, ठीक है। याद रखना जो स्राव होता है चिपचिपे रंग का, नम मौसम में वो बहता हुआ सा दिखाई देगा अपने को, ठीक है, और जब सूख जाता है वो तो वो कठोर और भंगुर हो जाता है और धीरे धीरे वो क्या हो जाता है, पीले और भूरे रंग का हो जाता है। अब आगे देखना, यह जो रोग है सूत्रकृमि एवं जीवाणु के कारण होता है, याद रखिए। जो मेन इसका रोगजनक है, याद रखिए, वो सूत्र जीवाणु है, जीवाणु रोग उत्पन्न करता है। सूत्रकृमि जो है इस जीवाणु के लिए वाहक की तरह काम करेगा, ठीक है। इसे जटिल रोग भी बोलते हैं, याद रखिए, क्योंकि ये सूत्रकृमि और जीवाणु दोनों के द्वारा हो रहा है, इसलिए इसको जटिल रोग भी बोलेंगे। तो आपसे पूछ लेंगे जटिल रोग का नाम बताएं तो आपको लिखना पड़ेगा गेहूं का तंदु रोग, ठीक है। रोगजनक आपको याद रखना है सूत्रकृमि होता है और जीवाणु होता है, ठीक है। आगे देखते हैं रोगजनक देखते हैं भाई। रोगजनक जो है क्या होता है, एग्यूना ट्रिटिसा, ये एक सूत्रकृमि का नाम है भाई, और इसी के द्वारा क्या होता है, सेहू रोग होता है, ठीक है। और दूसरा जो होता है रथाई बैक्टर ट्रिटिसा, ये जीवाणु होता है, नाम लिख लिया, ये जीवाणु है, ये सूत्रकृमि। अब देखना रोग चक्कर देखते हैं, पहले सेहू रोग का रोग चक्कर देखेंगे, बाद में तुंदू रोग का रोग चक्कर देखेंगे। तो देखना रोग चक्कर देखें, गेहूं का सेहू रोग को उत्पन्न करने वाले डिंबक पुटिकाओं में नम अवस्थाओं में आठ से नौ वर्ष तक एवं शुष्क अवस्थाओं में लगभग अट्ठाईस वर्ष तक जीवित बना रह सकता है। याद रखना भी, जो गेहूं का सेहू रोग उत्पन्न करने वाले जो सूत्रकृमि होते हैं वो क्या होते हैं, उनके जो क्या होते हैं, डिम्बक होते हैं, मतलब डिम्बक का मतलब होता है उनके जो लार्वा होते हैं वो क्या होते हैं, पिट्टिकाओं के अंदर जो अंडे होते हैं, पिट्टिकाओं के जो अंदर अंडे होते हैं उनके अंदर क्या होते हैं, आठ से नौ वर्ष तक जीवित बने रह सकते हैं नम अवस्थाओं में, और शुष्क अवस्थाओं में क्या होता है, अट्ठाईस वर्ष तक जीवित बना रह सकता है, ठीक है ना। तो देखिए गेहूं का सेहू रोग को उत्पन्न करने वाले डिम्बक पिट्टिकाओं में नम अवस्था में आठ से नौ वर्ष तक और शुष्क अवस्थाओं में अट्ठाईस वर्ष तक जीवन बना रहता है। अब देखिए खेत, तो आगे देखें, खेत में तथा पौधे के अवशेष पर बनी ये पिट्टिकाएं अगले वर्ष में संक्रमण फैलाने के लिए प्राथमिक निवेश द्रव्य का काम करती है। मतलब जो पिट्टिकाएं इस साल बनी है खेत में, या जो पौधे के अवशेष अवशेष पौधों के अवशेष भाग में बन गई या मृदा में खेत में बनी पड़ी हैं, वो क्या करेंगे, अगले साल रोग फैलाने का काम करेंगी। कैसे देखना, मृदा में पड़े ये डिम्बक उचित नमी मिलने पर बाहर निकल आते हैं, ठीक है ना। और क्या होता है, तथा जब गेहूं के छोटे पौधों की क्या होते हैं, जब गेहूं के छोटे पौधों की सतह पर हल्की जल की परत उपस्थित होती है, जब मतलब गेहूं का पौधा छोटा होता है उसके ऊपर हल्की हल्की जल की परत होती है, तो ये क्या करते हैं, ये डिम्बक तैरते हुए वर्धन शिखा के निकट पहुंच जाते हैं। ये धीरे धीरे गति करके ऊपर की तरफ पहुंच जाते हैं, ठीक है ना, ऊपरी भागों तक। वर्धन शिखा का मतलब ऊपरी भाग, ठीक है ना। और पत्तियों से बाह्य परजीव के रूप में पोषण लेने लगते हैं, जिससे पत्तियां क्या हो जाती हैं, विरूपित हो जाती हैं, इसलिए स्टार्ट, ठीक है। अब आगे देखना, अब आगे क्या होगा, पौधे की वृद्धि के साथ साथ द्वितीयक डिम्बक अवस्था, द्वितीय अवस्था डिम्बक बढ़कर पुष्प के अग्र भाग में प्रवेश कर पिट्टिकाएं बना देती हैं, ठीक है ना। अब क्या होती है सुनना, अब धीरे धीरे प्राथमिक डिम्बक अवस्था से द्वितीयक डिम्बक अवस्था बनती है, वो द्वितीयक डिम्बक अवस्था क्या करती है, पुष्प तक पहुंचती है और वहाँ पे जाके क्या बनाने लग जाती है, पिट्टिकाएं बनाने लग जाती है। तो प्रत्येक मादा पिट्टिकाओं में दस से तीस हज़ार तक अंडे देती है, ठीक है ना, दस से तीस हज़ार तक अंडे देगी मादा, याद रखना। तथा अंडे देने के बाद जो मादा होगी वो तो मर जाएगी, मतलब एंग्यूनेटेड से ही मर जाते हैं। अंडों से प्रथम डिम्बक अवस्था बनती है, ठीक है ना, जो निर्मोचन के साथ क्या होती है, द्वितीयक डिम्बक अवस्था बनाएगी। ये मैंने ये तो हम पढ़ लिया। पिट्टिकाएं बन जाएंगी, पिट्टिकाओं के अंदर अंडे होंगे। <clears throat> अब वो अंडे क्या करेंगे, अगले वर्ष उन अंडों से प्राथमिक डिम्बक निकलेंगे। वो प्राथमिक डिम्बक जो जब पौधा होगा, तरुण होगा, उसके ऊपर जब जल की क्या होगी, परत होगी पतली, उसके ऊपर तैरते हुए फिर वही वर्धन शिखा तक पहुँचेंगे, पत्तियों को विरूपित करेंगे, फिर पुष्प तक जाएंगे और वहाँ पर पुट्टियाँ बनाएंगे और अंडे देंगे। ये इस प्रकार से रोग चक्कर चलता रहता है। अब हम देखते हैं तुंदू रोग का रोग चक्र। तुंदू रोग का रोग चक्र देखना भी क्या दे रखा है कि वासुदेवा एवं हिगोरानी के अनुसार गेहूँ का तुंदू रोग पैदा करने वाला रोगजनक क्या होता है भैया? याद रखना, रथाई बैक्टीरिया ये जीवाणु है। और सूत्रकृमि एंगुना ट्रिटसाई, सूत्रकृमि के बीच एक अविकल्पी हेतुकीय संबंध होता है, ठीक है ना, एक ए अविकल्पी संबंध होता है। कैसे होता है देखना, सूत्रकृमि के डिंबक तुंदू रोग, देखना सूत्रकृमि के जो डिंबक होते हैं, सूत्रकृमि के क्या होते हैं, डिंबक होते हैं, वो क्या करेंगे, तुंदू रोग के जीवाणु को गेहूँ के पौधे तक पहुँचाने में रोग वाहक के रूप में काम करते हैं। समझ में आ रही है मेरी बात? मतलब एंगुना ट्रिटसाई के जब डिंबक निकलते हैं, उन डिंबकों के ऊपर ये जीवाणु सवार हो जाता है भाई, कौन सा एंगुना ट्रीट रथाई बैक्टीरिया ट्रिटसाई, ठीक है। अब देखना मर्दा में जब सूत्रकृमि डिंबक निकलते हैं और गेहूँ के पौधों में संक्रमण करते हैं तो जीवाणु निवेश द्रव्य को भी अपने शरीर पर चिपका कर साथ ले जाते हैं। इस प्रकार सूत्रकृमि के साथ साथ जीवाणु का संक्रमण भी हो जाता है। अब देखिए जब सूत्रकृमि निकलेंगे, ठीक है ना, डिंबक निकलेंगे, वो पौधे पर संक्रमण करने के लिए जाएँगे गेहूँ के, तो अपने साथ साथ किसको ले जाते हैं, जीवाणु को भी ले जाते हैं, ठीक है ना। इस प्रकार से सूत्रकृमि का तो संक्रमण होता होता है, इसके अलावा जीवाणु का संक्रमण भी हो जाता है। प्रबंधन देखिए, इस रोग का प्रबंधन कैसे करेंगे, बड़ा आसान है। सस्य प्रबंधन देखना कि रोग रहित क्षेत्रों से बीजों का चयन किया जाना चाहिए। जो रोग रहित क्या होते हैं, रोग रहित क्या होते हैं क्षेत्रों से बीजों का चयन किया जाना चाहिए। बीज में मिली हुई पिट्टिकाओं को छलनी से अलग कर देना चाहिए। बीज के अंदर जो पिट्टिकाएँ होती हैं उनको अलग कर देना चाहिए अपने को। अब देखिए पिट्टिका युक्त बीजों को, पिट्टिका युक्त बीजों को क्या करना चाहिए, 20% साधारण नमक के घोल में डुबोकर मिश्रित पिट्टिकाओं को अलग कर लेना चाहिए, ठीक है ना। क्या करना चाहिए हमें, 20% का जो नमक का घोल है उसके अंदर बीज डाल देना चाहिए। जो स्वस्थ बीज होंगे वो नीचे बैठ जाते हैं और जो क्या होते हैं पिट्टिका युक्त बीज होते हैं वो ऊपर ही रह जाते हैं, उन्हें निकाल कर फेंक देना चाहिए, ठीक है ना। या फिर अपने को क्या करना चाहिए, बीजों को 2 से 3 घंटों तक पानी में भिगोकर चौपन डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर क्या करना, 10 मिनट में सुखा लेना चाहिए, जिससे पिट्टिकाएँ निष्क्रिय हो जाए। या अपने को क्या करना चाहिए, सेहू रोग से बचने के लिए 2 से 3 वर्ष बाद फसल चक्र अपनाना चाहिए, जिसमें जौ, जई जैसी अन्य धान्य फसलों की बुआई की जानी चाहिए। या फिर गेहूँ की अपने क्या कर सकते हैं, अगेती बुआई कर सकते हैं। अब आगे देखते हैं भाई जैविक प्रबंधन। जैविक प्रबंधन में वही बात होगी भाई, जैविक प्रबंधन में अपने क्या करेंगे, जैविक प्रबंधन में अपने क्या करेंगे, देखिएगा, प्रतिरोधी किस्मों का प्रयोग करेंगे। जैविक प्रबंधन में गेहूं की प्रतिरोधी किस्में जैसे सोनारा तिरसठ, लर्मा पराजो, एन पी छः सौ आठ, एस दो सौ सत्त, एस दो सौ सत्ताईस की बुआई की जानी चाहिए। रासायनिक प्रबंधन देखना, इस रोग का संक्रमण अधिक होने पर नेमोफास, जीनोफोस, एल्डिकार्ब, थायोनेजिन आदि से मृदा को उपचारित करना चाहिए, ठीक है ना। या फिर क्या करना चाहिए, एल्डिकार्ब सल्फोज दो किलोग्राम सक्रिय तत्व प्रति हेक्टेयर की दर से खेत में छिड़काव कर गेहूं के सेहू रोग का नियंत्रण किया जा सकता है। तो ये हमारा फ्रेंड जो गेहूं का सेहू रोग था ये हमारा कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अब हमारा क्या रह गया है, ये हमारा कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अब हमारे दो टॉपिक रह गए, गेहूं का सेहू रोग मतलब एक तो घोंघा रह गया और एक क्या रह गया, स्लग रह गया, ठीक है। अब देखिए मैं आपको एक करवा देता हूँ। चलो आज हम क्या करते हैं, ये पार्ट पूरा का पूरा ख़त्म कर ही देते हैं। छोटे छोटे हैं, बड़े आसान टॉपिक है और बहुत हर बार इनसे क्वेश्चन आता है भाई। तो बात करते हैं घोंघे या स्लग के बारे में, ठीक है ना। तो देखिए भाई घोंघे क्या होते हैं, आपने पढ़ा होगा ग्यारहवीं क्लास में। घोंघे क्या होते हैं, मोलस्का संघ। आपने जंतु जगत पढ़ा होगा, जंतु जगत में आपने पिछले साल आर्थ्रोपोडा, मोलस्का, हेमिकोडेटा ये सारे संघ पढ़े होंगे। तो एक उसमें आपने मोलस्का संघ पढ़ा होगा। तो मोलस्का संघ जो है उसका क्या होता है, ये प्राणी होता है या जंतु होता है घोंघा, जो क्या करता है, रोग उत्पन्न करने, बहुत सारे पौधों में रोग भी उत्पन्न करता है, ठीक है। तो घोंघा और Snail हम देखते हैं। तो पहली बात कहाँ मिलता है भाई घोंघा? नो, घोंघा हमारे को मिलेगा नम जगह पे जहाँ नमी होगी, और आर्द्र जगह पे और छायादार जगह पे। तो घोंघा आर्द्र मतलब जहाँ नमी होती है और छायादार स्थानों पर पाया जाता है। ये आपको एक सुंदर सा क्या दे रखा है, गार्डन Snail दे रखा है, मतलब बगीचों में मिलने वाले घोंघे का डायग्राम दे रखा है, ठीक है। अब हम आगे देखते हैं कि देखिए क्या दे रखा है। अब देखिए ये शाकाहारी होता है, अभी याद रखना क्या दे रखा है। देखिए ये रात्रिचर एवं शाकाहारी जंतु है, मतलब रात को बाहर निकलते हैं भाई, ये रात के समय बाहर निकलते हैं इसलिए रात्र रात्रिचर हो गया। और ये शाकाहारी होता है भाई, घास फूस ही खाता है। यह वर्षा ऋतु में सक्रिय होकर पौधों को क्षति पहुंचाते हैं। भाई यह क्या करते हैं, वर्षा ऋतु में सक्रिय होते हैं, मतलब वर्षा ऋतु में निकलते हैं और बाद में क्या करते हैं, पौधों को क्षति पहुंचते हैं। धीरे धीरे बड़े रेंग रेंग के चलते हैं भाई, आपने देखा होगा घोंघे। और आधार तल पर, अधर तल पर म्यूकस की एक पतली परत स्रावित करता चलता है, मतलब ये अपने जो आधारीय भाग होता है, मतलब पेट के तरफ का जो इसका भाग होगा, वहाँ से एक म्यूकस की पतली सी परत क्या करता है, म्यूकस क्या होता है, एक चिपचिपा स्राव, ठीक है ना। जैसे जिस प्रकार से लार होती है उस प्रकार से एक चिपचिपा चिपचिपा पदार्थ होता है, उसका क्या करता रहता है, स्राव करता रहता है अपने अधरीय भाग से, अधर तल से। एक तो होता है पृष्ठ तल, एक होता है अधर तल। पृष्ठ तल होता है पीठ वाला भाग, अधर तल होता है जिस तरफ पेट होता है वो वाला भाग।
पौधे घोंघे जो होते हैं पौधों को विशेषकर मतलब ये साग सब्जी पत्तियों को और तनों को खाकर पौधों को नुकसान पहुंचाएँगे, तने और पत्तियां खा जाते हैं। विशाल अफ्रीकी घोंघे, याद रखना भाई, जो सबसे बड़े घोंघे होते हैं वो अफ्रीकी घोंघे होते हैं, नाम दे रखे हैं एकेटिना फुलिका। सब्जियों, बगानी पौधों, फलों, सजावटी सामानों को एवं क्रिप्टोजोन घोंघा जो होते हैं मूंगफली, सेमफली, शहतूत, मिर्च इत्यादि को नुकसान पहुंचाते हैं। यहाँ से इनसे भी कोई क्वेश्चन नहीं बन रहा अभी। अब देखिए कुछ घोंघे याद रखना, मनुष्य एवं दूसरे अन्य पर पक्षी जैसे मछलियों, पक्षियों इत्यादि द्वारा खाए जाते हैं। घोंघों को खाया भी जाता है भी, घोंघे कौन खाता है भी, घोंघों को मनुष्य के द्वारा भी खाया जाता है। इसके अलावा मछलियाँ भी घोंघे खा जाती हैं भी कुछ, ठीक है। इसके अलावा पक्षी भी कुछ क्या करते हैं, घोंघों को खा जाते हैं। घोंघों देखना भी, घोंघों की पहचान देखें भी, पहचान देखना। शरीर अखंडित होता है भाई, मतलब इनके शरीर में खंड नहीं पाए जाते, याद रखिए इंपॉर्टेंट। इनका शरीर असमित होता है भाई, इन असमित नहीं आएगा भाई, यहाँ काट दीजिए। इनका शरीर जो होता है वो क्या होता है, द्विपार्श्व समित होता है। इनका शरीर कैसा होता है, द्विपार्श्व समित। मैं लिख देता हूँ, इनका शरीर कैसा होता है, द्विपार्श्व समित होता है। द्विपार्श्व समित का मतलब होता है भाई अगर इनको अपने बीच में से काटें तो ये समान दो भागों में बढ़ जाते हैं, ठीक है ना। तो इसलिए इनका शरीर यहाँ लिख लीजिए असमित की जगह द्विपार्श्व समित होता है, गलत लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। देखिएगा द्विपार्श्व समित, और द्विपार्श्व समित का मतलब मैंने आपको बता ही दिया। एक कठोर कुंडलित कवच से, देखो इनका शरीर जो होता है कैल्शियम कार्बोनेट के बने क्या होता है, कवच से ढका रहता है। या तो कवच देखिए इनका पूरा शरीर ढककर रखेगा या थोड़ा सा भाग, मतलब घोंघे के शरीर पर कवच जरूर होगा भाई, याद रखिए। हम आगे Snail भी देखेंगे, Snail जो होता है, जो Slug होती है, सॉरी Snail तो घोंघा ही होता है, मतलब आगे हम Slug देखेंगे। Slug जो होती है जिसे क्या बोलते हैं, हिंदी में भी Slug बोला जाता है, वो Slug जो होती है उसके ऊपर कवच नहीं होता, और घोंघे के ऊपर क्या पाया जाता है, कवच पाया जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। तो इसके शरीर पर कैल्शियम कार्बोनेट का कवच पाया जाता है, ठीक है। अब वो कवच जो होता है वो पूरे शरीर को भी ढककर रख सकता है और थोड़े शरीर को भी ढक ढककर रख सकता है। इनके सिर पर दो जोड़ी एंटीना होती है, इनके शरीर पर दो जोड़ी एंटीना होती हैं, ठीक है ना। एंटीना का अलग अलग काम होता है। तो वह घोंघा है, ठीक है ना, जिसके शरीर पर कैल्शियम कार्बोनेट का कवच हो, शरीर अखंडित हो, ऐस द्विपार्श्व समित हो उसमें, और सिर पर दो जोड़ी स्पर्शक पाए जाएं, उसका क्या होता है भी, वो घोंघा होता है, ठीक है। घोंघे के हम वर्गीकरण के बारे में बात करते हैं तो देखना शाबाश। जगत इसका जंतु होता है, संघ इसका मोलस्का होता है। अब मोलस्का संघ के अलग अलग क्या होते हैं, वर्ग होते हैं। इसका वर्ग होता है गैस्ट्रोपोडा, क्या होता है, गैस्ट्रोपोडा, गैस्ट्रोपोडा, ठीक है। अब आगे याद रखिएगा, गण जो है इसका होता है पल्मोनेटा, गण क्या है पल्मोनेटा, और वंश क्या है हेलिक्स। तो ये आपको सारी चीज़ याद रखनी है। आपसे बड़ा है सिंपल एक नंबर का क्वेश्चन पूछ सकते हैं या कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आ सकता है। घोंघे का संघ लिखिए, घोंघे का वर्ग लिखिए, घोंघे का गण लिखिए, घोंघे का वंश लिखिए, ठीक है ना, इस प्रकार से। तो ये आपको याद रहना है। अब देखिए लक्षणों के बारे में बात करते हैं तो लक्षण क्या होता है, बड़ा आसान है। देखो इनका शरीर कोमल होता है, बहुत कोमल शरीर होता है भाई इनका। प्रगुही होते हैं, प्रगुही का मतलब होता है इनके शरीर में ये देह गुही लिख लीजिए आप, प्रगुही की जगह आप देह गुही भी लिख सकते हैं, एक ही मतलब होता है दोनों का। देह गुही का मतलब है इनके शरीर में वास्तविक देह गुहा पाई जाती है, इनके शरीर के अंदर सिलोम पाई जाती है, ठीक है। अब आगे देखें, ये द्विपार्श्व समिति पाई जाती है। इनमें क्या मिलती है? द्विपार्श्व समिति होते हैं। मैंने आपको बता दिया द्विपार्श्व समिति का मतलब क्या होता है। ये त्रिस्तरीय होते हैं। त्रिस्तरीय का मतलब इनमें तीन जनन स्तर पाए जाते हैं भाई, एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मीजोडर्म। भ्रूणीय अवस्था में इनमें कितने जनन स्तर होते हैं? तीन। एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मीजोडर्म, तीन जनन स्तर होते हैं, याद रखिए। और अखंडी होते हैं, ये तो मैंने बता दिया। इनके शरीर पर एक क्या होते हैं? कठोर आवरण पाया जाता है। इनके शरीर पर क्या पाया जाता है? कठोर आवरण पाया जाता है, कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। घोंघे का शरीर जो होता है सिर, प्रवार, पाद और अंतरांग पुंजों में विभक्त होता है। इसका याद रखिए, सिर जो होता है किस किस में बटा होता है? एक तो सिर में बटा होता है, एक किस में बटा होता है? प्रवार, ठीक है ना। प्रवार जो होता है ये क्या करता है? कैल्शियम कार्बोनेट का क्या करता है? स्रावण करता है। कैल्शियम कार्बोनेट का क्या करता है? स्रावण करता है। याद रखिएगा, इसके चारों ओर जो कवच होता है उसका निर्माण कौन करता है? ये प्रवार ही करता है। पाद का मतलब हो गया पैर, और अंतरांग पुंज मतलब शरीर के आंतरिक भागों भाग होते हैं, ठीक है ना। अब आगे देखें, इसके सिर पर दो जोड़ी स्पर्शक पाए जाते हैं, ठीक है ना। और स्पर्शक जो होते हैं उनके एंड जो होता है उस पर क्या होते हैं? आंखें होती हैं। स्पर्शक जो होता है उसके सबसे ऊपरी भाग पर क्या मिलते हैं अपने को देखने को क्या मिलती हैं? आंखें देखने को मिलती हैं। ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम खुला होता है, मतलब रक्त परिसंचरण तंत्र खुला प्रकार का रक्त परिसंचरण तंत्र होता है। खुले प्रकार के रक्त परिसंचरण तंत्र का मतलब है जब रुधिर जो हो रुधिर वाहिनियों के अंदर नहीं बहता, या मैं आपको सरल भाषा में बताऊं, जब रुधिर नाड़ियों में नहीं बहेगा, मतलब ऐसे जीव जिनके अंदर नाड़ियाँ नहीं होती उनके अंदर खुला परिसंचरण तंत्र होता है। शोषण के लिए क्या होते हैं? या तो गिल होते हैं या टिनिडियम एक संरचना होती है उसके द्वारा होता है इनमें शोषण। अब आगे देखें कि ये देखें, एक सेकंड बच्चों, देखिए क्या होता है। शरीर के चारों ओर एक मांसल प्रवार होता है जो कैल्शियम कार्बोनेट के कवच का क्या करता है? स्रावण करता है। ये उभयलिंगी होते हैं भाई, नर और मादा जनन तंत्र एक ही उस जीव में होते हैं। देखिए ये कवच है, ठीक है। ये क्या दे रखा है? एंटीना दे रखा है। एंटीना जैसे ये दे रखी है, एंटीना के यहाँ पे क्या होता है? नेत्र होते हैं। एंटीना के यहाँ ऊपर बिल्कुल क्या होता है? नेत्र होते हैं। अब हम आगे देखते हैं, ये डायग्राम दे रखा है एक ब्यूटीफुल सा, देखिए। अब आगे स्लग के बारे में बात करते हैं, ये लास्ट टॉपिक है हमारा। देखिए मैं आपको बता देता हूँ, स्लग और Snail में बस थोड़ा ही डिफरेंस है। स्लग के ऊपर कैल्शियम कार्बोनेट का कवच नहीं होता और Snail के ऊपर होता है। अब याद रखना आगे, यह बाग बगीचों, नम मिट्टी, खेतों, दलदली क्षेत्रों में पाया जाता है। सेम वही बात जैसे घोंघा था भी।
Slug का पर मौसम का अधिक प्रभाव होता है। स्लग जो है ये भी रात्रिचर है और वर्षा ऋतु में बाहर निकलता है तथा बगानी एवं खेती की फ़सलों को हानि पहुंचाता है। अब सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बढ़ रहे हैं, याद रखना, काली स्लग काली स्लग का नाम क्या होता है भाई? लेबिकोलिस एलेक्टे, काली स्लग होता है। इसकी ये किस किस कौन कौन से पौधों को नुकसान पहुंचाती है? नीम की नर्सरी, पान की फ़सलों को और सब्जियों को नुकसान पहुंचाती है। क्वेश्चन बन गया भाई, काली स्लग का नाम बताइए और किस किस फ़सलों को नुकसान पहुँचा रही है। ठीक है, अब आगे देखते हैं। इसी प्रकार से स्लेटी स्लग होती है। क्या होती है? स्लेटी स्लग, इसका नाम होता है एनाडेंस। स्लेटी स्लग जो होती है, याद रखिए, ये क्या करती है? मक्का की फ़सल पर, मक्का की फ़सल को ज़्यादा नुकसान पहुंचाती है। स्लेटी स्लग जो होती है मक्का की फ़सल को नुकसान पहुंचाएगी। इसी प्रकार से भूरी स्लग होती है, उसका नाम होता है लाइमैक्स। ठीक है, ये क्या करती है? कंद वाली सब्जियों को नुकसान पहुंचाती है। ठीक है, खेतों व उद्यान के पौधों को नुकसान पहुंचाती है। ठीक है, काली स्लग हो गई, स्लेटी स्लग हो गई और भूरी स्लग हो गई, इनके आपको नाम याद रखने हैं। अब आगे देखना, आपके जो नीचे दे रखी है वो भूरी स्लग के बारे में बता रखे है। अब आगे देखिए, पहचान देखिए कि जंतु का शरीर लंबा, पीछे से पतला होता है, नुकीला होता है, सिर पर दो जोड़ी स्पर्शक होते हैं, काले रंग के नेत्र होते हैं और प्रवार संरचना है। ठीक है, ये प्राणी स्लग है, मतलब इस पर कैल्शियम कार्बोनेट का आवरण नहीं पाया जाता। बाकी सेम करेक्टर किसके हैं? घोंगे वाले हैं। एग्जाम इसके वो देखना आप, मोलस्का है, संघ गैस्ट्रोपोडा वर्ग है, गण क्या है, पल्मोनेटा है और वंश क्या है, लाइमैक्स है। लाइमैक्स अपनों ने देखा अभी भूरी स्लग है, तो हम भूरी स्लग के बारे में पढ़ रहे हैं। तो देखिए ये आपके नीचे एक स्लग का डायग्राम दे रखा हुआ है, देखिए स्लग ये रही। ठीक है, अब आगे देखते हैं कि लक्षण देखिएगा। स्लग का शरीर लंबा होता है, कवचहीन होता है, पीछे की ओर पतला व नुकीला होता है। इसके शरीर पाद, प्रवार और आंतरांग कुंबड़ में बटा होता है। सिर पर दो जोड़ी अंकुंचनशील स्पर्शक होते हैं, ठीक है ना, जिनमें पश्च जोड़ी के शीर्ष पर क्या होती हैं, काले रंग के नेत्र स्थित होते हैं। मतलब दो जोड़ी स्पर्शक होते हैं, आगे वाले छोटे होते हैं, पीछे वाले बड़े होते हैं और पीछे वालों पर क्या होते हैं, स्पर्शक मिलते हैं। यह उभयलिंगी होता है, रात्रिचर है, स्थलीय होता है, स्थल पर पाया जाता है, मतलब भूमि पर, और शाकाहारी जीव होता है। स्लग देखना, स्लग के अधर तल पर एक चौड़ा पतला चपटा सॉरी व तलवे के समान पैर होते हैं। ठीक है, ये स्लग का चित्र दे रखा है आपको, ठीक है ना। तो ये आपका चैप्टर हो चुका है, जो जो सारी बातें थी वो मैंने आपको बता दी। अब यही मुख्य बातें आ गई आपकी, आपका पूरा कंप्लीट हो चुका है चैप्टर। अब नीचे आपके क्वेश्चन आंसर हैं, आप करके देखिएगा, आपको सारे क्वेश्चन आंसर आते होंगे। ठीक है, एक सेकंड में जल्दी से अपने देख लेते हैं।
क्वेश्चन, भारत में मिलने वाली मेलाइडोगाइन की प्रजातियों के पाँच महत्वपूर्ण प्रजाति बचाएँ। तो मेलाइडोगाइन इनकॉग्निटा है, मेलाइडोगाइन जेवेनिका है। इसके अलावा आप ये लिख सकते हैं Meloidogyne incognita race one, race two, race three, race four, race five. ये आपको जो बड़ा सा एक डब्बा सा दे रखा है, उस डब्बे में से क्वेश्चन है ये, जो सब्जियों का जड़ ग्रंथिल रोग है उसके अंदर जैविक प्रबंधन में दे रखा है, आप वहाँ से पाँच नाम देख सकते हैं। गेहूँ के सेहू रोग के रोगजनक का नाम सूत्रकृमि होता है अभी, और क्या होता है, आ, क्या था, एग्यूना ट्रिट सही था अभी आपके, ठीक है। इसके अलावा आप शुद्ध जल के सूत्रकृमियों के नाम आपके स्टार्टिंग के पार्ट में दे रखे हैं, खारे जल के सूत्रकृमियों के नाम दे रखे हैं। धान के पुट्टी रोग के रोगजनक का नाम हेट्रोडेरा एविनी और हेट्रोडेरा मेजर। काली स्लग का प्रकोप किन पौधों पर होता है? नीम की नर्सरी, पान के ऊपर होता है, ठीक है ना, पान की फसलों के ऊपर होता है, ये हमने अभी देखा है। रोग के जैविक नियंत्रक के रूप में कौन कौन से सूत्रकृमि प्रयुक्त होते हैं, ये भी मैंने आपको पाठ के स्टार्टिंग में बता दिया था। मोल्या रोग की खोज किसने वैज्ञानिक ने की थी और किस स्थान पर की थी, ये भी सारी चीज़ें हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो उम्मीद है आपको ये पार्ट पूरा का पूरा चैप्टर समझ में आ गया होगा। अगर आपको इसमें से कुछ भी चीज़ समझ में नहीं आई तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। और अगर आप इसको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अब मैं क्या करूँगा, अब इसमें एक इस पूरे चैप्टर की एक शॉर्ट वीडियो डाल दूँगा जिसमें पूरा का पूरा चैप्टर मैं एक वीडियो में डाल दूँगा बना के, ठीक है, जिससे आप अगर आपको रिवाइज़ करना हो तो आप आसानी से कर सकें, ठीक है। एक घंटे की पूरी वीडियो होगी या उससे कम की होगी, जिसमें अपने सारा चैप्टर एक बार में कर लेंगे, जल्दी से रिवाइज़ कर लेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक के लिए गुड बाय।